तेजस्वी यादव लगातार ये प्रयास कर रहे हैं कि वो कैसे भी उन, उस हर मानक पर खड़ा हो जिस पर बिहार का एक नेता को खड़ा होना चाहिए। और लालू प्रसाद यादव से उनका कंपैरिजन भाजपा वहां के लोकल मुद्दों को हटाकर राष्ट्रीय मुद्दों पर चुनाव करवाती है। और जिस दिन 2020 के चुनाव का इतिहास लिखा जाएगा तो ये लिखा जाएगा कि बावन मंत्रियों पर एक लड़का बहुत भारी पड़ा था। लालू यादव भाषण देने गए थे, हम उसको कवर करने गए थे। लालू यादव का हेलीकॉप्टर उतरा तो भीड़ पागल हो गया, लेकिन लालू यादव चुनाव नहीं जितवा पाए, जदयू सीट निकाल ले गई। गोपालगंज में टिकट मिला था दिलीप सिंह को, राजपूत हैं जात से वो। तेजस्वी यादव वहां हेलीकॉप्टर से उतरे और एक बात बोले, वो बोले कि पिछला जमाना बीत गया। तेजस्वी यादव को पीछे गया है मोहित कुमार सिंह यादव लोगों ने। तेजस्वी यादव की पार्टी को, आरजेडी को बर्बाद किया है यादव लोगों ने। आप कोई भी राजनीतिक पोस्ट करिए, आप तेजस्वी यादव का सही शब्दों में मुखालफत कर दीजिए, वहां नीचे यादव लोग आएगा और आपको मां बहन की गाली देगा। तेजस्वी यादव इससे नाराज रहते हैं। लालू प्रसाद यादव के आरजेडी नहीं लड़ रही थी। 2020 का चुनाव तेजस्वी यादव की आरजेडी लड़ रही थी, जिसको सफलता मिली कि वो राजकुमार हैं, चांदी के चम्मच लेकर पैदा हुए हैं। लेकिन तेजस्वी यादव ने 2020 के बाद अब ये दो साल बीता है, इन दो सालों में तेजस्वी ने यह साबित किया है कि वो राजकुमार है या नहीं है इससे मतलब नहीं है, वो नेता बन चुके हैं। वो 10 लाख बोले, इन लोगों को 19 लाख रोजगार का वादा करना पड़ा। और माफ कीजिएगा लालू यादव के समर्थक लोग, ये लालू यादव नहीं किए थे। पिता के जन्मदिन के दिन अगर कोई आदमी ये मेंशन कर रहा है कि आपको ये देखना है कि सारे वर्ग के लोग आपके द्वार पे खाना खा रहे हैं, इसका मतलब यह है कि Tejashwi Yadav A to Z की बात सिर्फ बोल नहीं रहे हैं, वो इसको करने में भी विश्वास रखते हैं। मृत्युंजय तिवारी बैठे हुए थे, शक्ति सिंह यादव बैठे हुए थे और आराध ने चैलेंज किया कि आप हमको एक वीडियो फुटेज दिखाइए जिसमें लालू यादव ने कहा हो कि भूरा बाल साफ करो, ऐसा कोई दिखा नहीं गया।
तेजस्वी यादव क्या बिहार की राजनीति के वो केंद्र बन चुके हैं जिनके आगे पीछे पूरे राज्य की राजनीति घूम रही है? यह बात हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आपको याद होगा कि जब लालू प्रसाद यादव दिल्ली से पटना वापस आते हैं तब उनके ही पार्टी के बड़े नेताओं में से एक शिवानंद तिवारी ने खुलकर कहा था कि अब तेजस्वी यादव को पार्टी की कमान सौंप देनी चाहिए। और उसके बाद जब बैठक हुई थी तब लालू प्रसाद यादव ने एक प्रकार से तेजस्वी यादव को सर्वे सर्वा भी नियुक्त कर दिया था, मतलब कि राष्ट्रीय अध्यक्ष तो नहीं बनाया, लेकिन सारे फैसले तेजस्वी यादव अब ले सकते हैं। हमारे साथ इस पर बातचीत करने के लिए prashant rai बैठे हुए हैं और मैं मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहला सवाल यही रहेगा कि तेजस्वी यादव बड़ी तेजी से बिहार की राजनीति में उभरे हैं, राजद पर अब लग रहा है कि उनका पूरा कब्जा हो गया है और बिहार की राजनीति एकदम केंद्र बन गया है वो।
हमने कल एक Facebook पोस्ट लिखा था जिस पर कई आरजेडी के ऑफिशियल्स का बयान आया और उसके बाद कई चीज मैंने पढ़ा। तो हम इस स्टेटमेंट में जोड़ना चाहते हैं कि 2020 का विधानसभा चुनाव हमने कल लिखा था, उसको दोहरा रहे हैं। लालू प्रसाद यादव के आरजेडी नहीं लड़ रही थी, 2020 का चुनाव तेजस्वी यादव की आरजेडी लड़ रही थी, जिसको सफलता मिली। शिवानंद तिवारी का नाम लिया आपने, शिवानंद तिवारी ने उस लेख में एक और बात लिखा था। उन्होंने लिखा था कि 2020 में तेजस्वी ने चुनाव लड़ा, अब उसको छोड़ देते हैं वो, और वो लिखते हैं कि 2015 में जो चुनाव लड़ा गया था वो चुनाव अकेले लालू यादव ने नहीं लड़ा था, वो नीतीश कुमार और लालू यादव का गठजोड़ था और उसमें आरजेडी को सीटें कितनी आई थी इसकी बातें नहीं होनी चाहिए। बात होना चाहिए 2010 के विधानसभा चुनाव का, जब लालू प्रसाद यादव पूरे तरीके से नेतृत्व कर रहे थे आरजेडी का, और कितनी सीटें मिली थी याद कर लीजिए, 22 या 23 सीटें मिली थी। शिवानंद तिवारी इसी का हवाला देकर लास्ट में लिखते हैं कि अब वो वक्त आ गया है जब Tejashwi Yadav को सर्वमान्य नेता के तौर पर स्थापित करना चाहिए। और जो आज हम लोग का टॉपिक है, हम इस बात से पूर्णतः इसलिए सहमत हो जाते हैं क्योंकि आप देखिए एक, एक नेता कैसे बढ़ता है। तेजस्वी यादव पर 15 के बाद लगातार ये आरोप लगा, खासकर आरोप लगा 17 के बाद जब सरकार गिर गई तब, कि वो राजकुमार हैं, चांदी के चम्मच लेकर पैदा हुए हैं। लेकिन तेजस्वी यादव ने 2020 के बाद, अब ये दो साल बीता है, इन दो सालों में तेजस्वी ने यह साबित किया है कि वो राजकुमार है या नहीं है इससे मतलब नहीं है, वो नेता बन चुके हैं। तेजस्वी यादव का पूरा सोशल मीडिया आप खंगालिए, लो आज के युग में किसी का सोशल मीडिया उसके चरित्र का परिचायक है, उसके सोच का परिचायक है। वो आदमी क्या सोच रहा है, नेता क्या बनना चाहता है, किस पर क्या फैसला लेगा, और तेजस्वी यादव उस पर एकदम खड़े उतर रहे हैं। अभी अभी दस मिनट पहले उन्होंने शेयर किया है, बीबीसी का एक पोस्ट है जिसमें जो दरोगा का बहाली का लड़का लोग दौड़ता है, वो पोस्ट लिखते हुए शेयर करते हैं कि ये वही सरकार है जिसने प्रतिवर्ष दो करोड़ नौकरियों का सपना देखा लेकिन उसको छल लिया। तेजस्वी यादव लगातार ये प्रयास कर रहे हैं कि वो कैसे भी उन, उस हर मानक पर खड़ा हो जिस पर बिहार का एक नेता को खड़ा होना चाहिए, और लालू प्रसाद यादव से उनका कंपैरिजन बंद हो चुका है। लास्ट बात बोलना चाहते हैं, तेजस्वी यादव ने बहुत एक शानदार जो काम किया, हम कल लिखे भी थे। तेजस्वी यादव ने लालू यादव के जन्मदिन के दिन बहुत सारा पोस्ट किया। एक पोस्ट में वो, तीन पोस्ट में वो लिखते हैं कि प्रिय लालू जी को जन्मदिन की बहुत बधाई, और शाम में उन्होंने एक पोस्ट किया और वो लिखते हैं हैप्पी बर्थडे पापा। मतलब तेजस्वी ने वो संतुलन हासिल कर लिया है कि परिवारवाद और पार्टी का सुप्रीमो क्या होता है। अगर वो हर पोस्ट में पापा पापा लिखते ना तो ये मेरे हिसाब से भी गलत होता, क्योंकि लालू प्रसाद यादव उनके पापा हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन लालू प्रसाद यादव बिहार के वो स्तंभ रह चुके हैं जिन्होंने ऐसा सोशल इंजीनियरिंग किया कि पंद्रह साल सरकार में बने रहे, और उनका बेटा जिस पर यह आरोप लगा है कि आप राजकुमार हैं, अगर ऐसा कुछ दिखाता है कर कर तो यह साबित होता है कि तेजस्वी अपने आप को स्थापित कर चुके हैं बिहार में।
2020 के बिहार विधानसभा की बातचीत हो रही तो हम थोड़ा सा उस पर पूछना चाहेंगे कि 2020 के विधानसभा चुनाव में, मतलब 2015 का अगर आप उठा लीजिए, 2010 का उठा लीजिए, जात सबसे बड़ा मुद्दा था। लेकिन 2020 में यह सही बात है कि जात सबसे पीछे रहा और जो बेरोजगारी था, जो युवाओं का मुद्दा था, वो सबसे आगे रहा। भाजपा मजबूर हुई तब आकर उसने कहा कि हम 20 लाख रोजगार देंगे, यह वादा किया गया भाजपा की तरफ से। मतलब तेजस्वी ने पकड़ लिया था, पूरा एकदम नब्ज पकड़ लिया, जनता को उस पर खड़ा कर दिया।
दो हजार, 2020 के चुनाव का विश्लेषण अगर मोहित जी इतिहास में लिखा जाता है बिहार के, तो यह लिखा जाएगा भाजपा कैसी पार्टी है छोड़ दीजिए, लेकिन आप इस बात को नहीं भूल सकते हैं कि हर राज्य में भाजपा वहां के लोकल मुद्दों को हटाकर राष्ट्रीय मुद्दों पर चुनाव करवाती है। और जिस दिन 2020 के चुनाव का इतिहास लिखा जाएगा तो यह लिखा जाएगा कि बावन मंत्रियों पर एक लड़का बहुत भारी पड़ा था। आप हमको इस बात पर जज मत करिए कि हम पत्रकार हैं और हम उनका पक्ष ले, नहीं नहीं, हम एक विश्लेषण कर रहे हैं कि तेजस्वी यादव ने भाजपा और जदयू को एक धुरी पर लाया और वो धुरी था रोजगार। रोजगार पर बात कर रहे थे नरेंद्र मोदी, रोजगार पर बात कर रहे थे नीतीश कुमार, वो 10 लाख बोले, इन लोगों को 19 लाख रोजगार का वादा करना पड़ा। और माफ कीजिएगा लालू यादव के समर्थक लोग, ये लालू यादव नहीं किए थे। लालू यादव अपने यादव अपने जमाने की इंजीनियर हो सकते हैं, तेजस्वी यादव अपने जमाने की इंजीनियर हैं और वो अकेले ये सुनिश्चित किए थे मोहित जी कि 2020 का चुनाव हो तो वो होगा सिर्फ और सिर्फ बेरोजगारी पर।
2020 में तो पूरा एकदम बदला हुआ था ना, पोस्टर पे लालू यादव नहीं थे, राबड़ी देवी नहीं थी, तेज प्रताप नहीं थे।
थे ही नहीं कहीं। और एक और एक, एक इसमें इसमें आपको एक याद लाते हैं, हम तारापुर में चुनाव हुआ था मोहित जी, लालू यादव भाषण देने गए थे, हम उसको कवर करने गए थे, लालू यादव का हेलीकॉप्टर उतरा तो भीड़ पागल हो गया, लेकिन लालू यादव चुनाव नहीं जितवा पाए, जदयू सीट निकाल ले गई।
हम्म
और उसके बाद कई मीडिया के पंडितों ने लिखा था कि लालू प्रसाद यादव का आना तेजस्वी के लिए हानि कर गया।
हम्म।
इसमें एक और बात जात के आपने कहा तो ए टू जेड की बात हो रही है पिछले छह महीने से। तेजस्वी यादव जिस गोपालगंज तेजस्वी यादव गए थे, हम वहां पर थे, तेजस्वी यादव बोले कि दही या चिवड़ा के बहुत साने के पड़ी अभी तब नु मिली, रउआ लोग तैयारी करी। और अपने पिता के जन्मदिन के दिन वो आदमी तेजस्वी यादव ने यह लिखा है कि जो गरीबों और वंचितों को आप भोजन करवाएंगे मेरे पिता के जन्मदिन के दिन, क्योंकि सामाजिक न्याय और सद्भावना दिवस मनाया जा रहा था उनके, उनके जन्मदिन के दिन को, तो यह सुनिश्चित करिएगा कि अगर आप विधायक हैं और आपके द्वार पर बैठकर लोग खाना खा रहे हैं तो वहां पर सारे वर्ग के लोग खाना खाएं। आप सोचिए कि पिता के जन्मदिन के दिन अगर कोई आदमी ये मेंशन कर रहा है कि आपको यह देखना है कि सारे वर्ग के लोग आपके द्वार पे खाना खा रहे हैं, इसका मतलब यह है कि Tejashwi Yadav A to Z की बात सिर्फ बोल नहीं रहे हैं, वो इसको करने में भी विश्वास रखते हैं।
एक और बात जो पिछले कुछ महीने से बड़ी चर्चा का विषय रहा, लालू प्रसाद यादव जब तक रहे तब तक भूमिहारों के सबसे बड़े राजनीतिक दुश्मन रहे लालू प्रसाद यादव। तेजस्वी ने इसको बदलने की कोशिश की, कितनी सफलता नहीं मिली वो आने वाला भविष्य बताएगा, लेकिन तेजस्वी ने एमएलसी का चुनाव हुआ उसमें दिखाया। इसके बाद से भूमिहार ब्राह्मण एकता मंच के तमाम नेताओं को अपने साथ खड़ा किया, खुद भी उनके साथ खड़े रहे। मतलब लालू प्रसाद यादव से जो समाज दूर था उसको भी तेजस्वी ने अपने साथ कर लिया। क्या लगता है कि मतलब जो अगड़ी जातियां जिनको माना जाता है कि राजद की सबसे बड़ी दुश्मन, या फिर उनको लगता था कि राजद हमारी सबसे बड़ी दुश्मन, उनको भी तेजस्वी ने साथ लिया?
हम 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 इसमें ये बोलना चाहते हैं मोहित जी कि एक तो लालू यादव हमको लगता है ना कि आ, कहने के लिए राजनीतिक दुश्मन है अगड़ी जातियों का, ऐसा नहीं है कि वो बहुत कुछ किए हैं। अगर आपने भूरा बाल साफ करो का बहुत उदाहरण सुना होगा, हमने भी बहुत सुना है। अभी आपने याद करिए, राजद एक महीना पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, मृत्युंजय तिवारी बैठे हुए थे, शक्ति सिंह यादव बैठे हुए थे, और राजद ने चैलेंज किया कि आप हमको एक वीडियो फुटेज दिखाइए जिसमें लालू यादव ने कहा हो कि भूरा बाल साफ करो, ऐसा कोई दिखा नहीं गया।
दिखा
हो सकता है बोले, हो सकता है नहीं बोले, हम लोग इसमें नहीं पढ़ते हैं।
लेकिन लालू यादव के लिए यह कहा जाता है कि उन वो समाज में यह संदेश गया था कि लालू यादव ने अगड़ी जातियों को छोड़ दिया था। तेजस्वी यादव ने क्या किया आप देखिए, कहीं भी कार्यक्रम हो रहा है तेजस्वी यादव को अगड़ी जाति वाले बुला रहे हैं, तेजस्वी एक सेकंड में भी नानुकुर नहीं कर रहे हैं, सीधा बोल रहे हैं मैं आऊंगा। ये तेजस्वी यादव का नया आरजेडी है। सब लोग बोले कि लालू यादव ने भगवतिया देवी को ये कर दिया, मुन्नी रजक को ये कर दिया। हमको आज भी लगता है कि तेजस्वी यादव ने भी इस फैसले पर मुहर लगाया होगा, क्योंकि तेजस्वी जानते हैं कि समाज में संदेश कैसे देना होता है। एक और बात समझिएगा, राज्यसभा का और विधान परिषद का सीट का ऐलान सबसे पहले आरजेडी किया, उसके बाद भाजपा और जदयू ने किया। आरजेडी ने राज्यसभा में भी किसको भेजा? अपने लोगों को भेजा, और जो उनको भेजा है क्या नाम है उनका?
डॉक्टर साहब एक है।
फैयाज अहमद है। फैयाज अहमद करोड़पति तो हैं, लेकिन आप याद रखिए वो बच्चों को फ्री में पढ़वाते हैं। मुनीर रजक को तो सब लोग जानते हैं, पांडे जी को सब लोग जानते हैं, आरजेडी जो गए हैं, तीस साल पुराने कार्यकर्ता है। उसके बाद जदयू और भाजपा ने ये डिसीजन लिया कि हम भी अपने कार्यकर्ता को ही भेजेंगे। और हर मीडिया हाउस में एक खबर चला था कि जो जमीन के कार्यकर्ता होते हैं पार्टी के, उनके बीच खुशी की लहर है। हमको लगता है कि इसका भी श्रेय कहीं ना कहीं दस परसेंट ही सही आरजेडी के तेजस्वी यादव को मिलना चाहिए कि उन लोगों ने ऐसा डिसीजन लिया कि हम पार्टी के उस जमीनी कार्यकर्ता को सदन में भेजेंगे। पहला बात। दूसरा, जात पर आइए, जात पर खुल के बात होती है, बिहार में जात के बिना कुछ भी संभव नहीं है। और तेजस्वी यादव ने यह साबित किया है। गोपालगंज में टिकट मिला था दिलीप सिंह को, राजपूत हैं जात से वो। तेजस्वी यादव वहां हेलीकॉप्टर से उतरे और एक बात बोले, वो बोले कि पिछला जमाना बीत गया, और वहां बैठे जितने उनके दोस्त थे वो चिल्लाने लगे, ये नया जमाना है और आरजेडी सबको टिकट देगी। और दिलीप सिंह का हाथ उठाकर वो कहते हैं गोपालगंज में कि बस एक बार जितवा दीजिएगा। दिलीप, दिलीप सिंह हार गए, लेकिन तेजस्वी यादव का इंटेंशन वहां लोगों को दिखा था। तेजस्वी यादव ने आरजेडी को पूरा तरीके से बदल दिया है। उन्होंने यह सुनिश्चित किया है कि ये बदली हुई आरजेडी पर बिहार भरोसा कर सके, और जो कलंक लगा है लालू यादव के काल में, कलंक ही कहा जाएगा उसको, उसको तेजस्वी धो रहे हैं।
अब आखिरी सवाल बस यही रहेगा कि तेजस्वी यादव आगे आने आने वाले भविष्य में अगर नीतीश कुमार भाजपा अलग अलग होते हैं, चाहे एक साथ भी रहते हैं, अगर एक साथ रहते हैं तब कितना चुनौती दे पाएंगे, अलग अलग रहते हैं तब तो हमको लगता है कि आसान होगा।
हम्म। देखिए, तेजस्वी यादव एज अ नेता इतना डेवलप हो चुके हैं ना, आप देखिएगा बिहार के नेता सबको बकर बकर बोलने का आदत होता है, कोनो मीडिया देखेगा बक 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 करने लगेगा। भाजपा के कई नेता, हम नाम नहीं लेंगे, कोनो बात बोलेगा हिंदू मुस्लिम ला देंगे। जदयू के कोई नेता को पकड़ लीजिए, कोनो बात बोलेंगे नीतीश जी भगवान है। लेकिन आप गौर करिएगा तेजस्वी यादव को, वो आदमी एयरपोर्ट से उतरता है और माइक पर देखते ही ऐसा कोई मतलब संवेदनशील बयान देता है कि मीडिया में सुर्खी बनता है, बनना तय होता है। मतलब तेजस्वी यादव एक लीडर बन चुके हैं। अब आपका सवाल, तेजस्वी यादव अगर इस तरीके से सेंसिटिव पॉलिटिक्स करते रह गए तो 2025 में भाजपा और जदयू उनके धुएं में, मतलब उनके हवा में उड़ जाएंगी। प्रशांत किशोर ने एक बयान दिया था कि जब आता है लहर तो सब लोग उड़ जाते हैं। हमको लगता है तेजस्वी यादव जिस तरीके से अभी राजनीति कर रहे हैं, अगर इसको ये कंटिन्यू रख दिए तो सब कुछ हो जाएगा। इसमें एक बात और जोड़ना चाहते हैं, तेजस्वी यादव को पीछे गया है मोहित कुमार सिंह यादव लोगों ने।
तेजस्वी यादव की पार्टी को, आरजेडी को बर्बाद किया है यादव लोगों ने। तेजस्वी यादव का एक अंदर का खबर आपको हम दे रहे हैं, तेजस्वी यादव को यादव पसंद नहीं है। उनको पता है कि अगर तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री बनेंगे तो दस गो यादव सहरसा का, दस गो यादव गोपालगंज का लाठी निकालेगा और मारेगा किसी राजपूत ब्राह्मण भूमिहार को, बोलेगा कि अब तो हमारा सरकार है। तेजस्वी यादव ये सब नहीं चाहते हैं। आप कोई भी राजनीतिक पोस्ट करिए, आप तेजस्वी यादव का सही शब्दों में मुखालफत कर दीजिए, वहां नीचे यादव लोग आएगा और आपको मां बहन की गाली देगा। तेजस्वी यादव इससे नाराज रहते हैं और हमको भी लगता है कि अगर तेजस्वी यादव चाहते हैं कि वो मुख्यमंत्री बने तो उनको अपने जात के उन लोगों को समझाना चाहिए और लठैती से आगे बढ़कर इंटेलेक्चुअल टॉक की तरह जैसे तेजस्वी अपना छवि को मेकओवर कर लिए तो यादव को भी अपना छवि को मेकओवर करना होगा, वरना यादव लोग तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री नहीं बनने देगा। समाज का हर वर्ग एक वक्त तेजस्वी को एक्सेप्ट कर लेगा, लेकिन एक यादव है जो एक्सेप्ट नहीं करेगा और ऐसा रिजेक्ट करवाएगा उनको समाज से कि तेजस्वी पर भी लालू यादव वाला भूरा बाल साफ करो वाला कलंक एक दिन लग जाएगा।
तो अब कुल मिलाकर तेजस्वी बड़ी सधी हुई राजनीति कर रहे हैं। वो हर कदम जो उठाने के पहले दस बार सोचते हैं कि इसका असर क्या होगा, भविष्य में इसका क्या असर पड़ेगा। और इसीलिए अब कहा जा रहा है कि तेजस्वी यादव इतने इतने समझदार हो गए राजनीति के हिसाब से कि वो सब कुछ समझ रहे हैं और अपनी पार्टी को अब वो संभाल चुके हैं। बाकी आप क्या सोचते हो उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।